हेलो दोस्तों, मैं उमा शंकर आपको अपना channel tricky by US GUPTA में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं झारखंड बोर्ड 2023 के परीक्षा से बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर लेकर आया हूं। आज मैं 12th class का home science गृह विज्ञान का चैप्टर 1 कार्य आजीविका और जीविका से रिलेटेड बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर लेकर आया हूं, जो आपको फाइनल एग्जाम में आग लगा देगा दोस्तों। इसीलिए आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और हो सकेगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब तथा दोस्तों में शेयर करना नहीं भूलेंगे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आप लोगों को कार्य जीविका और आजीविका से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को बारी बारी से स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं, इसीलिए आप इसको लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। यह आपके फाइनल एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वायरल क्वेश्चन है, इसीलिए ज़रूर से ज़रूर देखिएगा। चलिए सबसे पहले हम लोग चैप्टर 1 का कार्य आजीविका तथा जीविका से संबंधित प्रश्नों को देखते हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को यहाँ बताना चाहता हूँ कि सबसे पहले कार्य किसे कहते हैं। तो कार्य के डिफिनेशन हम लोग जानते हैं। तो यहाँ पर हम लोग वह गतिविधियाँ जो किसी उद्देश्य की पूर्ति के लिए की जाती है, अर्थात कोई भी काम को पूरा करने से पहले हम लोग का किसी न किसी उद्देश्य से कोई काम करते हैं, उसी को हम लोग कार्य कहते हैं। यहाँ पर बताया गया है कार्य से व्यक्ति नए संबंध स्थापित करता है एवं खुद की पहचान बनाता है। किसी भी कार्य को करने हेतु व्यक्ति को कौशल और प्रतिभाओं की आवश्यकता होती है। अर्थात हम क्या कह सकते हैं, कार्य अर्थात जो काम करता है, जो अपने किसी उद्देश्य को पूरा करने के लिए जो कार्य करता है, उसी को हम लोग कार्य कहते हैं। इसमें कौशल और प्रतिभाओं की खोज होती है, आवश्यकता होती है। इसके बाद हम लोग आगे देखते हैं कार्य के उद्देश्य। कार्य का उद्देश्य, तो कार्य का उद्देश्य क्या है? तो सबसे फर्स्ट में होता है धन अर्जित करना, अर्थात धन अर्जित करना माने धन को अर्जित करना, जमा करना, एकत्र करना। तो ज़्यादातर लोग धन कमाने के उद्देश्य से कार्य करते हैं ताकि वह अपने परिवार की सभी आवश्यकताओं को पूरा कर सके, जैसे भोजन, कपड़ा, शिक्षा आदि।
इसके बाद दूसरा का होता है आत्मनिर्भर बनना। कार्य से व्यक्ति की समाज में पहचान बनती है। किसी भी कार्य को अच्छी तरह करने से व्यक्ति खुद को विकसित कर सकता है। इसके बाद अगला होता है कर्तव्य। कर्तव्य अर्थात योगदान। इसके अंतर्गत इसके अंतर्गत होता है सभी कार्यों का उद्देश्य किसी धन कमाना ही नहीं, बल्कि कई कार्य अपने कर्तव्य के रूप में भी किए जाते हैं। जैसे माँ का योगदान, माँ का घर के सभी कार्य संभावित होते हैं, अर्थात वे कार्य कोई उद्देश्य से नहीं किया जाता है। जैसे माँ का माँ जो अपने बच्चे को पालन पोषण करती है, उसका उद्देश्य धन कमाना नहीं होता है, उसका कर्तव्य होता है। इसके बाद अगला हम लोग पॉइंट देखते हैं तो यहाँ है अर्थपूर्ण कार्य। अर्थात अर्थपूर्ण कार्य का होता है, अर्थात किस अर्थ के साथ ही इस कार्य को किया जाता है। देखना इसका परिभाषा हो जाएगा, ऐसा कोई भी कार्य जो समाज के लिए उपयोगी हो तथा इसे पूरी जिम्मेदारी के साथ किया जाए और इसे करने में आनंद और मानसिक संतु संतुष्टि प्राप्त हो, वह अर्थपूर्ण कार्य कहलाती है। इसके बाद अगला हो जाता है नौकरी। नौकरी अर्थात सर्विस। इसका डिफिनेशन हो जाएगा ऐसे ऐसे जो भी कार्य जो धन कमाने के उद्देश्य से किए जाते हैं वही नौकरी कहलाता है। नौकरी अर्थात नौकर जो धन के लिए किया जाता है। इसके बाद हम लोग देखते हैं जीविका अर्थात कैरियर। सभी का किसी न कुछ जीविका होता है। जीव को पालन करने के लिए कोई न कोई काम करते हैं, उसी को जीविका कहते हैं। इसका यहाँ पर डिफिनेशन हो जाएगा, जीविका का मतलब उस व्यवसाय से है जिसके द्वारा कोई भी व्यक्ति अपनी ज़रूरतों को पूरा करती है और अपनी जीवन शैली, लाइफ स्टाइल को बनाए रखता है। किसी व्यक्ति की जीविका कैरियर में उसके पसंद का व्यवसाय होता है, अर्थात कोई भी काम करता है, कैरियर बनाता है, जिसी किसी भी काम में करियर बनाता है, अपने पसंद के अनुसार व्यापार करता है, उसी को हम लोग जीविका कहते हैं। इसके बाद अगला हम लोग देखते हैं, जीविका में कोई निश्चित आय इनकम नहीं होता है, कभी ज़्यादा कभी कम होता है। बिजनेस अगर हम करते हैं तो कभी नुकसान होता है, कभी फ़ायदा होता है। इसके बाद हम लोग देखते हैं नौकरी तथा कैरियर में अंतर, अर्थात जो सरकारी नौकरी करता है और एक व्यवसायी करता है, दोनों में क्या अंतर है उसके बारे में हम लोग देखते हैं। कैरियर में व्यक्ति अपने सपनों को पूरा करता है, जबकि नौकरी में व्यक्ति अपने मालिक या कंपनी के सपने को पूरा करता है। इसके बाद दूसरा का पॉइंट हो जाता है नौकरी। नौकरी के लिए व्यक्ति को नियमित रूप से ऑफिस जाना पड़ता है, जबकि व्यावसायिक कैरियर में कोई बात नहीं होती।
इसके बाद अगला पॉइंट है, नौकरी के दौरान किसी भी प्रकार का नुकसान का जिम्मेदार होने पर नौकरी जा भी सकती है, जबकि कैरियर में ऐसा कुछ नहीं होता है। नौकरी में व्यक्ति को सिर्फ कंपनी का लक्ष्य प्राप्त करना होता है, जबकि कैरियर में सारा तनाव खुद ही झेलना पड़ता है। इसके बाद हम लोग देखते हैं भारत में परंपरागत व्यवसाय। तो भारत में परंपरागत व्यवसाय के अंतर्गत आता है, सबसे फर्स्ट में आता है कृषि, इसके बाद आता है भारतीय पार्क प्रणाली तथा मसाले, इसके बाद आता है मछली पालन, इसके बाद आता है हस्त शिल्प, इसके बाद आता है बुनाई, इसके बाद आता है चित्रकला। कृषि के अंतर्गत खेती बाड़ी किया जाता है और भारतीय पार्क प्रणाली अर्थात पार्क को देखरेख तथा मसाले का उत्पादन किया जाता है, जबकि मछली पालन मछली को पाला जाता है या पकड़ा जाता है। इसके बाद हस्त हाथ द्वारा किए जाने वाले काम तथा बुनाई जो छोटी उद्योग है, इसके बाद चित्रकार आदि इसके अंतर्गत आते हैं। इसके बाद हम लोग देखते हैं कृषि क्या है, कृषि से क्या संबंधित है, इसके बारे में हम लोग यहाँ देखते हैं। आज भी कृषि ही भारत की अधिकतम अधिकता संख्या का मुख्य व्यवसाय है, अर्थात सबसे अधिक लोग कृषि ही करना चाहते हैं। इसका कारण यह है कि भारत की जलवायु जो कि कृषि के लिए अनुकूल है, भारत है यहाँ, क्योंकि यहाँ पर जो भारत का जलवायु है बहुत ही अनुकूल है, इसीलिए लोग यहाँ कृषि करना चाहता है। इसका पॉइंट नंबर टू हो जाता है, भारत के लगभग सत्तर प्रतिशत जनसंख्या आज भी गांव में रहते हैं, अर्थात वे गांव देहात में रहते हैं, इसीलिए वे कृषि भी करते हैं। नकदी फसलें जो कहीं और जाकर बेचते हैं, जैसे फल, सब्जी, दालें, गेहूं इत्यादि इसके अंतर्गत आते हैं। जबकि आर्थिक महंगी वाली फसलें जैसे चाय, कॉफ़ी, रबड़ इत्यादि, ये जो आर्थिक महंगी वाली फसलें हैं। इसके बाद अगला देखते हैं, भारत में विश्व में काजू, नारियल, अदरक, काली मिर्च तथा हल्दी इत्यादि का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। इसके बाद हम लोग देखते हैं हस्तशिल्प। हस्तशिल्प अर्थात वर्तमान समय में देश के साथ साथ विदेशों में भी भारतीय हस्तशिल्प उत्पादों की बहुत मांग हो रही है। अर्थात हस्तशिल्प मतलब हाथ से बनाया गया बहुत सी अच्छा डिजाइन वाले आभूषण या कोई भी चीज़ बनाया जाता है, उसी को हस्तशिल्प हस्तशिल्प कहा जाता है। इसके कारण विभिन्न प्रकार की शिल्प कलाएँ जैसे कि आभूषण बनाना, मिट्टी के बर्तन बनाना, बुनाई, रंगाई, हाथी दांत, कांच की चूड़ियाँ, मूर्तिकला, लोहे, मिट्टी की वस्तुएँ, दरी, कारपेट इत्यादि बनाई जाती है। ग्रामीण जनता की आजीविका का प्रमुख साधन यही है। इसके बाद हम लोग देखते हैं बुनाई। बुनाई के अंतर्गत आता है, भारत अपनी बुनाई कला के कारण ही विभिन्न प्रकार के कपड़ों का प्रमुख उत्पादक उत्पादक देश है।
ग्रामीण स्तर पर बुनाई एक प्रमुख कुटीर उद्योग है। भारत विश्व का एकमात्र ऐसा देश है जहाँ हर राज्य के अपने विशिष्ट वस्तु होते हैं जो उस क्षेत्र की जीवन शैली के प्रतीक होते हैं। इसी कारण हाथ से बुनी भारतीय वस्त्रों की विदेशों में बहुत मांग है। इसके बाद हम लोग देखते हैं वास्तुकला। वास्तुकला के अंतर्गत भारत में चित्रकला का प्रचलन हजारों वर्षों से चला आ रहा है। भारत के अलग अलग देशों भागों में वास्तुकला के विभिन्न क्षेत्रीय शैली देखने को मिलती है जो अलग अलग धर्मों को दर्शाती है, जैसे कि इस्लाम, सिख, जैन धर्म, ईसाई धर्म और हिंदू धर्म। इसके बाद हम अगला पॉइंट देखते हैं भारतीय पाक प्रणाली तथा मसाले। इसके अंतर्गत भारत अपनी व्यंजनों व्यंजनों की विविधता तथा मसालों को लेकर पूरे विश्व में प्रसिद्ध है। व्यंजन अर्थात खान खाना पकान के मामले में बहुत ही ज़बरदस्त है। आज भारत के व्यंजनों की हर देश में ज़बरदस्त मांग है, जिसके कारण जीविका के अनेक अवसर उपलब्ध होने लगे हैं। भारत सदियों से ही सदियों से ही अलग अलग प्रकार के मसालों का बहुत बड़ा उत्पादक और निर्यातक रहा है। इसके बाद हम लोग अगला देखते हैं कार्य, वायु और जेंडर। लिंग और जेंडर को अक्सर एक ही अर्थ में प्रयोग किया जाता है, किंतु इसका वास्तविक अर्थ काफ़ी अलग है। लिंग जैविक पहचान बायोलॉजिकल से संबंधित है, जबकि जेंडर सामाजिक पहचान सोसाइटी पर आधारित है। नर शब्द पुरुष को दर्शाता है, जबकि मादा शब्द महिलाओं को दर्शाता है। इसके बाद हम लोग देखते हैं कार्य के संबंध में जेंडर मुद्दे। स्त्रियों को पुरुष से कमतर देखा जा देखना, समान वेतन ना मिलना, महिलाओं को घर चलाने वाली गृहिणी माना जाना माना जाता है। पहले की अपेक्षा महिलाएँ अधिक आत्मनिर्भर और साथ ही साथ परिवार परिवार की स्थिति सुधारने के लिए भी योगदान दे रही है। अर्थात कार्य के संबंध में जेंडर में किस तरह से भिन्न है, तो लोग अभी भी अक्सर पुरुषों को अधिक मानते हैं, इसको नहीं मानते हैं, स्त्रियों को नहीं मानते हैं। अभी भी वेतन की स्थिति में स्त्रियों को कम वेतन दिया जाता है और महिलाओं को गृहिणी भी माना जाता है। इसके बाद यहाँ बता रहा है आजकल हर कामकाजी महिला यह अपेक्षा की जाती है कि वह बाहर के काम के साथ साथ देखभाल भी करे। इसके बाद अगला हम लोग देखते हैं समाज में बालिकाओं की स्थिति सुधारने के लिए कुछ प्रमुख सरकारी प्रयास। इसके अंतर्गत भारत की सरकार द्वारा बहुत से योजनाएँ निकाली जा रही है जिस ताकि ताकि बालिकाओं को स्थिति को सुधारा जा सके। इन सर इसके अंतर्गत देखिए पहला हो जाता है कस्तूरबा गांधी बालिका उच्च विद्यालय। कस्तूरबा गांधी बालिका उच्च विद्यालय भी निकाला जाता है, जिसके अंतर्गत बालिकाएं लोग इसमें अच्छी से शिक्षा ग्रहण कर सके। साथ ही बहुत से बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अनेक योजनाएं निकल रही हैं बालिकाओं को पढ़ने के लिए। चलिए देखते हैं आगे हम लोग कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय। यह सर्व शिक्षा अभियान ग्रामीण क्षेत्रों की क्षेत्रों की विकासों बालिकाओं को शिक्षित करने के लिए भारत सरकार द्वारा एक योजना चलाया गया है। यह योजना सरकार भारत सरकार के कानून राइट टू एजुकेशन को लागू करने में भी सहायक हो रही है। के जी बी भी प्रत्येक जिले के प्रत्येक पिछड़े हुए खंडों में खोले जा रहे हैं। इसके बाद हम लोग देखते हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना। हमारे देश में हमेशा से ही महिलाओं को अधिकार को दबाया जाता है और गांव के क्षेत्रों में लड़कियों से ज़्यादा लड़कों को महत्व दिया जाता है। इसका मानना है कि लड़के परिवार को आगे बढ़ाते हैं और लड़कियां लड़कियां परिवार के लिए बोझ बनेंगे। इसी वजह से आज भी देश के के परिवार वाले लड़कियों के जन्म के समय ही उसकी हत्या कर देते हैं या उसकी छोटी उम्र में ही विवाह कर देते हैं, कर दिया जाता है। इस कारण अपराधियों को रोकने के लिए देश के केंद्रीय सरकार ने एक योजना की शुरुआत की, जिसके अंतर्गत तहत गरीबी परिवारों की बेटियों को बचाकर उन्हें शिक्षित करने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है। इसके बाद यहाँ देखते हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना का एक नज़र। बे यह योजना का नाम बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना है। यह योजना 22 जनवरी 2015 को लॉन्च किया गया। इसका घोषणा हमारे भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किया गया है। लक्ष्य लड़कियां लड़कियों के अनुपात को संतुलन करना इत्यादि इसमें बताया गया। इसके बाद यहाँ बताया गया है selfie with doctor, social media पर इसको डाला गया था। था किसने डाला? तो सेल्फी विद डॉक्टर ने। ब्रांड एम्बेसडर अर्थात इसका प्रचार प्रसार किसने किया? माधुरी दीक्षित ने। योजना की रेख देख रेख किसने किया? तीन मंत्रालय महिलाओं एवं बाल विकास, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण और मानव संसाधन विकास द्वारा किया गया। इसके बाद इसका बजट का बजट का वा, वांटन किसने किया, कितना है? तो यहाँ पर सौ करोड़ रुपया था। योजना के लिए रणनीति, सामाजिक आंदोलन एवं संचार अभियान। इसके बाद लंभावित केवल छोटी बच्चियाँ। इसके बाद हम लोग देखते हैं योजना की विशेषताएं, इसका क्या विशेषता है उसके बारे में हम लोग देखते हैं। बेटियों की सुरक्षा तथा शिक्षाओं के लिए लोगों को प्रोत्साहित करना, पैसे की निकासी, स्कूलों की फी नहीं देना होगी, बेहतर ब्याज दर, सुकन्या समृद्धि। साथ ही अब हमारे झारखंड में सुमित्रा फूले योजना को लागू किया गया है। इसके बाद हम लोग आगे देखते हैं कार्य, कार्य के प्रति मनोवृत्ति या दृष्टिकोण। इसके अंतर्गत बताया गया मनोवृत्ति का अर्थ ही होता है सोच या धारणा। इसके बाद बताया किसी भी व्यक्ति का अपनी सरकारी नौकरी से संतुष्ट या असंतुष्ट उसकी मनोवृत्ति यानी सोच पर निर्भर करती है। जैसे कि यदि कोई व्यक्ति अपने वेतन या पद मिलने वाली सुविधाओं की तुलना अपने से ऊंचे पद पर बैठे व्यक्तियों से करता है तो उसमें असंतोष की भावना पैदा होने की अधिक संभावना होती है। दूसरे ओर यदि कोई व्यक्ति अपने से एक पद नीचे रह नीचे काम कर रहे व्यक्ति से तुलना करे तो उसमें संतोष और प्रसन्नता की भावना अधिक होगी। इसके बाद हम लोग देखते हैं जीवन कौशल। जीवन कौशल के अंतर्गत जीवन कौशल वे क्षमताएं हैं जिन्हें व्यक्ति अनुकूल और सकारात्मक व्यवहार के लिए विकसित करता है तथा जो व्यक्तियों को जीवन की दैनिक आवश्यकताओं को अच्छी तरह से निपटने के सहयोग बनाते हैं। इसके बाद हम लोग देखते हैं विज्ञान विशेषज्ञों द्वारा पहचाने गए दस कौशल। तो इसको में फर्स्ट हो जाता है स्वयं स्वयं जागरूकता अर्थात सेल्फ अवेयरनेस। इसके बाद दूसर का कह रहा है संप्रेक्षण सहयोग निर्णय लेना कम्युनिकेशन। इसके बाद निर्णय लेना उत्तरदायित्व डिसीजन मेकिंग। इसके बाद होता है सृजनात्मक चिंतन क्रिएटिव थिंकिंग। इसके बाद हो जाता है मनोभावना से मुकाबला कोपिंग विथ इमोशन। इसके बाद होता है तनाव से मुकाबला कोपिंग विथ स्ट्रेस। इसके बाद होता है समस्या सुलझाना प्रॉब्लम सॉल्विंग। इसके बाद अगला हो जाता है आलोचनात्मक चिंतन क्रिटिकल थिंकिंग। इसके बाद हो जाता है हमदर्द एम्पैथी। इसके बाद अगला पॉइंट हम लोग देखते हैं कार्यस्थल पर आवश्यक कौशल। इसके अंतर्गत हम लोग देखते हैं उत्पादकता पूर्ण कार्य वर्किंग प्रोडक्टिविटी। इसके बाद दूसरा का हो जाता है प्रभावी ढंग से सीखना। तीसरा का पॉइंट हो जाता है स्पष्ट संप्रेक्षण। इसके बाद चौथा पॉइंट हो जाता है मिलजुल कर काम करना, विवेचनात्मक और रचनात्मक सोच। इसके बाद अगला हम लोग पॉइंट देखते हैं सुकार्यिकी। इसके अंतर्गत हम लोग देखते हैं, फर्स्ट पहला पॉइंट यहाँ हो जाता है आर्गोनोमिक्स व्यक्ति तथा उसके द्वारा उपयोग किए जाने वाले उपकरण या मशीनों और कार्य परिवेश के बीच संबंध का विज्ञान है। सुकार्यिकी का अर्थ है कार्य तथा कार्यस्थल को कुशल बनाना। इर्नो इर्गोनोमिक्स दो शब्द शब्दों से मिलकर बना है, इर्गोन अर्थात काम, नोमिक्स मतलब प्राकृतिक नियम। इसके बाद इसका दूसरा पॉइंट हो जाता है मनुष्य और मनुष्य और मशीन एक दूसरे का पूरक माना जाता है। इसके अंतर्गत कार्य स्थल तथा वहाँ उपयोग की जाने वाली मशीनों और उपकरणों को इस प्रकार डिजाइन किया जाता है ताकि उन्हें प्रयोग करने वाले व्यक्तियों को तनाव और स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं का सामना करना पड़े। उदाहरण के लिए एक व्यक्ति किसी कुर्सी पर बैठता है तो श्रम प्रभावी सुरक्षा के मापदंडों के अनुरूप नहीं है और उस पर बैठकर दफ्तर का कार्य करता है तो कुछ दिनों बाद ऐसी कुर्सी पर घंटों बैठने से व्यक्ति की पीठ में दर्द होना शुरू हो जाता है। इसके बाद अगला पॉइंट है सुकार्यिकी के लाभ। चोट और दुर्घटना को कम करता है। इसके बाद दूसरा का पॉइंट हो जाता है उत्पादकता को बढ़ाता है। तीसरा का पॉइंट हो जाता है दक्षता को बढ़ाता है और दोबारा कार्य करने की आवश्यकताओं को कम करता है। चौथा पॉइंट, खराब स्वास्थ्य के कारण होने वाली अनुपस्थितियों को कम करता है। पांचवा पॉइंट, कर्मचारियों के मनोबल को बेहतर बनाता है। इसके बाद अगला पॉइंट हम लोग देखते हैं उद्यमिता। उद्यमिता का अर्थ होता है अपना नया व्यवसाय शुरू करना, किसी भी डिजाइन को दोबारा से नया परिवर्तन करके बदलना, जैसे नई तकनीकी विधि का उपयोग करके पुरानी वस्तुओं को नए तरीके से बनाना होता है। एक उद्यमी व्यक्ति वह होता है जो नए विचारों को वास्तविकता का रूप देने का जोखिम उठा सकता है। इसके बाद हम लोग देखते हैं उद्यमिता के लक्षण। इसका पहला हो जाता है कड़ी मेहनत करने की इच्छा। दूसरा का पॉइंट हो जाता है जोखिम उठाने का साहस। तीसरा का योजना बनाने का ज्ञान और कौशल। चौथा, एक साथ कई कार्यों को करने की योग्यता। पांचवा, तालमेल बनाने की योग्यता। छठा, संकट की स्थिति से निपटने की योग्यता।
सातवां, अच्छे संप्रेषण कौशल का कौशल का होना। इस तरह से यहाँ बताया गया है। आई होप यह वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, बेस्ट ऑफ लक।